आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ बहुत ही हेल्दी नाश्ता जो बस एक चम्मच ऑयल में बनके रेडी हो गया है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है एक कप बारीक वाली सूजी। इसमें डालेंगे आधा कप दही। दही डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो बस ये मिक्स हो चुका है। अब हम इसे रखेंगे रेस्ट करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। सूजी देखिए अच्छे से फूल गई है। अब इसमें डालेंगे नमक आधा चम्मच या फिर स्वाद के अनुसार डालें। एक तिहाई चम्मच डालेंगे बेकिंग पाउडर, आधा कप डालेंगे पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालेंगे एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ, एक टमाटर डालेंगे बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, बीन्स डालेंगे बारीक कटी हुई, दो चम्मच गाजर डालेंगे ग्रेटेड करी हुई, दो चम्मच चुकंदर डालेंगे ग्रेटेड करा हुआ, चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच डालेंगे ऑरिगेनो, दो हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला। बस इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपको पसंद है तो आप इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल सकते हैं, वरना इसमें और कोई भी मसाले ना डालें। इसे अच्छे से मिक्स करें। सब्जियां आप अपने मनपसंद की भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो सब्जियां आप इसमें डालें। इसे अच्छे से मिक्स करें। हरा धनिया डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ, इसे भी अच्छे से मिक्स करें। तो ये बैटर हमारा रेडी है। चलिए फिर इसके हम मिनी मिनी चीले बना के रेडी करते हैं। तो थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने, बस एक चम्मच ऑयल डाल के पैन में अच्छे से लगा लें। तो बस पैन भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के बैटर इस तरह से। तो एक बड़ा चम्मच भर के मैंने डाला है, दूसरी तरफ भी डाल लेंगे। छोटे-छोटे बनाएंगे चीले हम। तो इसे गोलाई का शेप दे दें इस तरह से और इसे धीमी आंच में एक मिनट के लिए ढक के पकाएं। तो एक मिनट हो चुके हैं। ये देखिए ये अच्छे से पक गए हैं एक तरफ से। तो इसे पलट देंगे। ऑयल अब हम यूज़ नहीं करेंगे, बस इसी ऑयल में ही इसे अच्छे से पकने देंगे। तो एक तरफ भी अच्छे से पक जाए इसलिए इसे ढक दें।
तो लगभग दो मिनट मैंने इसे पकाया है दोनों तरफ़ से। तो आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगेंगे। और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे थोड़ा सा और टेस्टी बना देते हैं, इसमें थोड़ी सी चीज़ डाल के। तो अच्छा लगा मेरा वीडियो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। चीज़ डाल के थोड़ा सा इसमें डालें चिली फ्लेक्स और गेनो डालें थोड़ा सा ऊपर से, ताकि बच्चे इसे बहुत खुश होके खाएँ। तो एकदम गरम गरम में डालें तो चीज़ जल्दी से मेल्ट हो जाएगी। तो बस ये रेडी हो गए हैं। तो आप इसे या तो टमाटो केचप के साथ या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे हरी चटनी के साथ सर्व किया है।